एसलम अलेकुम एवरीवन मैसल वाइजा और तो देग आई तो टीच यू अबाओ ओस्मो रगुलेशन और टीडिनी का जो मारा टॉपिक बहुत सिंपल है इसमें यह बता रहे हैं कि जो किडिनी कि दो मोस्ट इंपॉर्टन फॉंक्शन परफॉर्म करती है कि इसमें ऊस्मो किडनी जो मेंनली फंक्षिन पर फार्म करती है इसमें जो फंक्षिन आजाते हैं वह इसक्रीट्री सिस्टम और ते इसमो रेगुलेटरी और दूसरा उसमोर रेगुलेटरी इस ते लिए जब हमारे पास बाड़ी फ्लूड्स या ब्लेड के अंदर वाटर की जो इसमोर जब हमारे पास ब्लड के अंदर वाटर के कंसंट्रेशन होती है वह लो हो तो क्या होता है रियाब्जर्प्शन जो होती है रियाब्जर्प्शन वह ज्यादा होती है रियाब्जर्प्शन जो होती है वह ज्यादा होती है इस डैट क्लिर और जो है हमारे पास जूरीन के कितना प्रोड्यूस होता है य побाड़ी फ्यूट्स नें पर देड बाड़ी फ्यूट्स के अंदर हो तो इसकी जो रियब्सरप्शन होती है वह ज्ञाय्टार के अंदर हैं लेस्ट उरीन प्रोड्यूस और जब हमारे पास उरीन लेस्ट प्रोड्यूस होता है जो वाटर के कंसेट्रेशन है ने बाड़ी फ्लूट्स के अंदर तो इसके अंदर के होती है रीअबसर्प्शन ज्यादा होती है रीअबसर्प्शन ज्यादा की होती है बिकास हमारी बाड़ी को वाटर की बहुत ज्यादा ज्रूरत होती है और अगर हमारी किड्नी सारा का सारा वाटर मारी बाड़ी से आउट साइट बाए निकाल दे तो क्या होगा कि हमें क्या होगी वाटर की कम्हीं हो जाएगी जब वा हमेरीauft Lutherh心 की बर Christian Luther thLee उन्ल toca xD अगरम बात करेंं वाधर की बादी जैदा होती है वार्टर की कैसे होती है। तो बाड़ी के अंदर वाटर हो ज्यादा होता है तो हमारी के वाटर बाड़ी के बाइच जाए और इस वज़ए से वाटर को रिजाए नहीं करती है तो जब मारी बॉडी के अंदर वाटर जयदा होगा तो तो मोर हुरीन प्रोड्यूज होगा मोर हुरीन, is that clear? So this is all about Osmo Regulation and Kidney अब इसका जो टॉपिक है वो हम बुक से रीट कर लेते हैं So let's read out So kidney plays the most important function in homeostasis of the body Body के homeostasis में जो kidney ने हैं वो most important function play करती है They mainly perform the Osmo Regulatory and Excretory functions Mainly इसके जो दो काम होते हैं वो कोंड से होते हैं First of all तो हमार पास ये Excretion का काम करती है और दूसरा Osmo Regulatory का When body fluids including blood having limited amount of water जब body fluids के अंदर blood को मिला के इसके अंदर limited amount of water होता है तब क्या होता है? There is more reabsorption तो फिर क्या होता है कि इसके अंदर जो reabsorption होता है वो जादा होता है water की glomelural filtrate से into the blood capillaries से As a result the net volume of urine decreases and the water is consumed in the body In contrast when there is an excess of water in the body fluids and blood The reabsorption of water from the glomelural filtrate is reduced So more water remains in the renal tubule and more urine is produced In this way the excessive water is released from the body So इस तरह से जब हमारे body के अंदर water की concentration high होती है तो हमारे पास reabsorption काम होती है और more urine produced होता है So अगर एक मैं आपको knowledge की बार बता हूँ यह हमारे book के अंदर नहीं है अगर जब reabsorption करती है ता आप kidney को ज़्यादा work करना पड़ता है तो जब हमारे body के अंदर water कम होता है तब हमारे kidney को ज़्यादा function performed करने पड़ते है यह हमारे kidney को ज्यादा function perform करने पड़ते है इसका answer आपने मुझेomें चल्ट देना है अगर आपको इस topic से related कोई भी question है यह पूंछ सकती है झाल वाज़ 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 इस